तो मेरा प्यार भारा नमस्कार मैं दबब्रत अधिकरी आज आप लोगों को सामने एक अरिजिनाल हेल्थ इज वेल्ट लेकर एक वीडियो दिखा रहा हूं दोस्तो एक बार गड़ से देखिए जो आज बाजार से जो शर्षो का टेल मिलता है ना पूरा का पूरा मिलावट ट्राइट ग्लिसराइड और कोलेस्टोरल और साथ में कुछ पिछला जातियों मरला पिछल टाइप का कुछ केमिकल होता है तो लेकिन यह है औरिजिनाल सर्षो का टेल जो मास्टार डॉयल बोलते है तो यह कैसे होता है आप लोग को मैं आज प्रेक्टिकल ये वीडियो ल है तो देखें दोस्तो ये जिन्दिकी ना मिलेगी दोबरा तो ये लाइफ इस ए वान चांच अनली तो एक बार घर से सुचने का कुछिस कीचेगा दोस्तो आज जो हाज बाजर में तेल मिल रहा है शर्षो का टेल या कोई भी साधा तेल फिर क्या बुलते है रिफाइन त बार से देखेंगे तो आपको पता चलेगा जो हमें किस टाइप का सर्षो का टेल खाना चाहिए लेना चाहिए फिर भी यो भी बहुत कम मत्रा में ये देखिए तेल एकदम आखों के सामने तेयार करके पेकिंग करके भीगता है देखिए ये जो सर्षो यहाँ पे दिया ग देखिए मैं भी यहां से लेता हूं तो बाद में एक बार सोचा तो यह वीडियो हमारा दोस्त लोगों को दिखाना जुरूरी है कैसे वेल बनाता है दिखिए घुमा घुमा के यह आ रहा है ठीक है ना आप लोग देखते जाहिए तो मैं आपको फिर यहां से इस चाट पे दिखा देता हूं तो आप लोग का एक काम आएगा तो किये केसे मुम्किन हो रहा है ठीक है ना तो दोस्तों मेरा विनम्रा निवेदा नहीं है खाने से पहले आप सोही चीज खाईए अपना हेल्प को सही रखिए और जितना कौम हो सके सर्चों का तेल या रिभाईन तेल क पहलेन है तो अंडे आपका हार्ट का बीमारी को भी नहीं होगा नी मॅह इक मत्रे ऐी सर्चों का या साधा तेल या रिफान तेल जितना भी हो अ इसी से हो रहा है दोस्तो तो मैं वीडियो और ज्यादा लंबान ही करूँगा आप लोग ये वीडियो दूसरे को जुरूर एक बार शेयर करके दिखाईए जो भाई याइसे ओरिजिनल सर्शो का तेल मिलता है तो ये भाई साथ का बहुत दिन से मेहनत है बहुत करता है तो मैं आज सोचा इनका एक वीडियो दाली देता हूँ येटूब में लेकिन मेरा एही आप लोग को एक से रिक्वेस्ट है आप लोग जुरूर इस वीडियो के विशाय में एक बार सोचिएगा और अपना हेल्थ के बारे में एक बार जुरूर सोचिएगा आज जो हम बिमार पर रहे है बिना सोचे बिना समझे जो खा रहे है उची से बिमार हो रहे है तो मेरा बिनाम्रा निवेदान है दोस्तों मेरा ये चेनल दुरूद साब्स्याइब करेके रखिए दूसरे को शेयर किजिए और अपना हेल्थ को अच्छा रखिए डक्टर से बचे रहिए बिमार मत परिये तो इस दिन्दिगे में जो इस दुनिया में आने का मक्सद है ये आपका पुरा हो जाएगा हम इस दुनिया में आये हैं शिर्फ आनन्द लेने के लिए ठीका ना अगर हम बिमार पर जाए तो आनन्द का तो बात सोची नहीं सकते दोस्तों इस दुनिया में आयाराम और गयाराम बनके जिना परेगा तो आपका जिन्दिगी और आपका जनेरेशन सही सलमत रहे एही यही मेरा आपलोकों का विनम्रा निवे दने, ठैंकिय। आपलोकों का दिन बहुत बहुत सुपर हैं।